हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Sarika Swad Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं इजी quickly snacks जो बड़ों से लेकर बच्चों तक को पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बर्तन में 100 ग्राम करीब urad की दाल ले ली है और उसके साथ साथ 50 ग्राम करीब मैंने यहाँ पर moong dal ली है। अब अब हम इसे अच्छे से दो से तीन पानी में वॉश कर लेंगे और अच्छे से हाथों से रगड़ रगड़ के वॉश करेंगे। उसके बाद हम इसे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए अच्छे से फूलने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए पाँच से छः घंटे हो चुके हैं और हमारी दालें बिल्कुल ही अच्छे से फूल गई हैं। एक जार ले लेंगे और इस मटेरियल को जो दालें हैं इसमें ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। तो हल्का सा पानी डाल के ये देखिए मैं, मैंने अच्छा थिक पेस्ट बना लिया है दालों का। ये देखिए, और इसे हम एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे जिससे कि इसमें कोई लंग्स ना हो और अच्छे से एयर इसमें ऐड हो जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे धनिया की पत्तियाँ और हरी मिर्चें और उसके साथ साथ अदरक लहसुन जो थोड़ा सा मैंने दरदरा कर लिया है। उसके साथ दो बड़ी प्याज है ये और उसके साथ लाल मिर्च पाउडर। उसके साथ ही साथ यहाँ पर हम लेंगे पाव भाजी मसाला, उसके साथ लेंगे अमचूर मसाला और यहाँ पर मैंने लिया है नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, हल्दी पाउडर और हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से इस मैटर में मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब हम यहाँ पर तेल गरम कर लिया है हमने कढ़ाई में और ये देखिए जैसे हम पकोड़े तलते हैं ना, उसी तरीके से इस snacks को हम अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, आप इसे चम्मच से भी डाल सकते हैं, मैंने हाथों से डाला है, आप इसे चम्मच से भी डाल सकते हैं। ये देखिए, और हमें इन सब snacks को अच्छे से डीप फ्राई करना है। जितना कढ़ाई में आ सकता था मैंने इसे अच्छे से डाल दिया है और ये देखिए अलट पलट के अच्छे से तेल में इसे डीप फ्राई करना है। ये देखिए, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और बिल्कुल तैयार हो चुके हैं हमारे snacks. ये देखिए, ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ, जिसके साथ आपको पसंद है उसके साथ खाइए। और इवनिंग मॉर्निंग कभी भी आप बना सकते हैं। ये देखिए, तोड़ के मैं आपको दिखा रही कितने सॉफ्ट और कितने डिलीशियस दिख रहे हैं। देखने से ये बिल्कुल यम्मी लग रहे हैं, खाने के लिए लग रहा है कि बस मिल जाए। तो आप भी बनाइए, आप भी खाइए और कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको मेरी ये snacks की recipe कैसी लगी। Thank you, keep watching.